कहानी के अनुसार मालिनी इमली की साड़ी पहनती है और बेचारी इमली को पार्टी में पहनने के लिए कुछ नहीं मिलता है। इसके बाद मालिनी इमली का बदसूरत मेकअप करती है ताकि उसे पार्टी में हंसी का विषय बनाया जा सके। दुर्भाग्य से मालिनी की योजनाएं विफल हो जाती हैं और इमली सभी को प्रभावित करते हुए अनुग्रह के साथ चलती है। हालांकि मालिनी अपनी हार स्वीकार नहीं करती है और इस तरह युगल नृत्य के बीच वह आदित्य के करीब जाकर उसकी आग बुझाने की कोशिश करती है। मालिनी ऐसा इसलिए करती है ताकि इमली को जलन और असुरक्षित महसूस हो और उसकी योजना भी सफल होने लगती है। इमली के हाथ से चीजें छूटने लगती हैं क्योंकि वह देखती है कि आदित्य मालिनी के साथ अच्छी तरह से संबंध बना रहा है। जहां मालिनी चाहती है कि इमली पीछे हट जाए और आदित्य को छोड़ दे, उसकी योजना सफल होने लगती है। इमली अपना फैसला बदल देती है और इस तरह मालिनी को आदित्य से मिलाने का फैसला करती है। हालांकि क्या चीजें इमली के फैसले के अनुसार चलेंगी? आदित्य और मालिनी पार्टी के करीब आते हैं। जैसे ही मालिनी ने आदित्य के करीब जाकर अंतरंग इशारों की कोशिश की, इमली उनकी निकटता को देखकर असुरक्षित और परेशान महसूस करती है। वहीं जब आदित्य कपल के डांस में मालिनी के नक्शे कदम पर चलने लगते हैं तो इमली को अपने लिए बुरा लगता है। हैरानी की बात है कि इमली को पार्टी में आने का पछतावा है और वह सोचती है कि मालिनी बाबू साहब के लिए एकदम सही है। इस मूर्खता में इमली ने पार्टी छोड़ने का फैसला किया और मालिनी और आदित्य को अब और नहीं रोका। हालांकि आदित्य उसे जाने नहीं देता। आदित्य और मालिनी की एक दूसरे से निकटता को देखकर इमली निश्चित रूप से एक मूर्खतापूर्ण कदम उठाती है, लेकिन आदित्य उसे रोक देता है। आदित्य ने इमली का हाथ पकड़ लिया और उसे स्टेज के करीब खींच लिया, जबकि इमली को आदित्य को चुनने का पछतावा होने लगा है। क्या वह कभी मालिनी का बुरा पक्ष देख पाएगी?